सिंधी लोगी डोकुमेंटरी शायरी इनसान की रूह की आवाज है कहा जाता है कि शायरों के पास काइनात के राजों की कुझियां होती है शायरी वजूद के नाजुक एहसासात के इजहार को भी कहा जाता है दुनिया की तमाम बातें शायरी के सर्माए से माला माल हैं कहते हैं कि इनसान के शौर हासल करने के बाद सबसे पहले शायरी इजात की महाकिकों ने अपनी आसानी के लिए अपनी तहकीकात में उसे लोग शायरी कहा है सिंधी जबान का क्या जिकर करें दुनिया की दूसरी जबानों की तरह ये जबान लोक शायरी और अदब और लोक रक्स से इस तरह लब्रेज है जैसे सितारों से आस्मान ये भी कहते हैं कि शायरी इनसान में गुंधी हुई होती है और लोक शायरी इस खुझबू के इज़ार का पहला जरिया कही जा सकती है जब तहजी परवान चड़ी ती और सकाफत की रंगा रंगी फैल रही थी तब मर्द औरत जवान बुजर्ग लोग शायरी के जरीए अपने अहसास की नजाकत और हुसन को लोग शायरी के जरीए बियान कर रहे थे यह कर दो है अजीब गाल है तो जली तमा अदब पढ़न दो तो नमें इतने ऋघ्योस आजना जाली हूँ यह घ्राद कि जजबाया उन्हें इस्वाअ जो कर्मिलें दो तो यह कर आद आजनाग को बार जमे थो तो कह माओ जली नकी सुमा गड़ने की कोशिश कही हूँ दी त तो इहां जेका गाला है इतना इन जो इन जी इप्तदा थी थे पई एड़े इन मुने सांवरी जली बार पेर पेर पंदुकरन तो लगे तो आखे याद हूं जो असामा टेलों मारूफ जानों आए इको लोग दीप मोर फो तिले तो उना माव खे उना बार जो हलन लगो हूं लेकर भी उना कित्थे हैं तो मोर फो तिले राणा मोर फो तिले राणा मोर फो तिले गुजर दो राणा मोर फो तिले गुजर दो मोर फो तिले राणा मोर फो तिले राणा मोर फो तिले राणा मोर फो तिले लोरी दुनिया की ममता भरी माओं का इजाद करता गीत है और आलाद के लिए माँ का प्यार फित्री है माँ अपनी ऑलाद को सुरों गाते गाते अपने बच्चे को नीम की आगोश में दे देती है औरत कितनी भी शर्मिली क्यों न हो मगर माँ बनने के बाद जब इसका बच्चा जूले में या चोली में जूटे लेता है तब वो बे अख्तियार मीठे सुरों में गुनगुनाने लगती है कहा जाता है कि लोरी इतनी कदीम सिन्फ है जितनी खुद इनसान की जनम की तारिख लोग की तजी जगा ठायल जाया हुआ जगा आम शायरिया हुआ कट इनती ठाय सके उन्हें सब्क दिए तहने शाहिदी साम मुझे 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 वास्तों पिदाइस खाब अगज़ वाना बार पेटा में उंद्वाता मुझे बादेगा ज़े बादेगान शुरू कर दिया हुआ जब जो ओक जो गो गो वहर महसूश से क्लों पर्मेशन है से का उन्हें बेना गरी तो मतलब इए गोंगी तन्जी महाथ थे शुरू क्यों बोल sovereign,ynth 완성 की बोलिए,न regression माम दिलन में उन्हें जी जी के बोली जो हुसन दिसना या बोली जी घुसा की दिसना या असरंगेजी दिसना या वस्तल की दिसना तो वह लोग भी दिसना करते हैं कदीम सिन का समाच एक देही जर्य समाच था गाउं की जिन्दगी फल किसान खेत कुवाँ दरगत फसल पकड़नडियां हर्याली मुसलाधार बादलों की कड़क तेज सुफान दरिया नदी हाथ की दस्तकारियां और महमान नवाजी मेल जोल महबत शादी गमी दुख सुक मरन जीना और ऐसे सब मौाके के घरेलू लोग गीतों की इखतरा और दरियाफ कुनंदा और जनम देने वाली खावातीन ही है और इसलिए तमाम लोग की बड़ी तादात में देहाती सुगर आर्टों के ही कहे हुए होते हैं जिन में घरों के अंदर घरों की बज़र खावातीन नानी, दाधी, ममतत भरी माएं और प्यार करने वाली बहनों की काविशे हैं जो सुब सवेरे खेतों में हो या सांच सवेरे मधानियों में दही बलोते मधानियों के सरगम के साथ-साथ और उंचे सुरों में जिस जजबे का इखार करें वो एक लोग गीत बन कर सारे जहां में गूंजे जाते हैं और फिर इन गीतों में नित नए सत्रों का इजाफा या मिस्रों का जोड लगाती रहती हैं जी आसामत पुराने डूरदी अंदर मुक्तिरिक मानवशारी का आवा जानन मुक्तिरिक मुणक पूलिक अक्लजी मौन को आवा लोगी ताहओं अनुन सोब्स लोगी अच्छा इस्तमाय फसलन थे कटाईते मृत्रफ लोगी के नाचे हमब जाए सिंद्चा इसन सबास्टों और गभर कर दो में लोगी संद्धा इस नाचे पर मोगी जाए अई एड़े तरीके सांसेंदू जे उनन लोगी तन में वरी उकड़ा अक्ले जा एक खास मुट्था हैं जेके बना में मोजी जेके मारं के बना देखा वठ्छी जेके मारं वुए सब ये फुद्रमा रहन था तो उनन जी पी तखेल जी जुन्या छेए जले वरेतियं वहुंदा वर्या तह ये वरं जे इंतिजार में उनन गीत चेया सावन जी मौसम आई ता सावन टीज जड़ा गीत असानि म्यानें जेके परेट परने लुद्रमाइटन का उनन सावन टीज जड़ा गीत चेया ये लोली एच्छलो जेके इंसिके मोहबज्जा गीत हैं होजमा लोफ… खुशी जो गीता हैं ऐस सिंधी जे खाना बदोशी वारे गोर जी नो प्रिया जारा है हैं। उनने मेरेouter कोई खटी आया है और खैयर साथ उनने «जार गीत चूरू शुषा आया गया।» इन सिंदी लोग गीतों का एक रंग बरंग बयान है और ये इतने हैं कि शुमार से बाहर और हर लोग गीत का क्या खुबसूरत और हसीन नाम भी रखा गया है मिसाल के तोर पर बिलन, मोरो, ढोलो, गाज, सानोडो, छलडो और अक्सर लोग गीत लहक के साथ गाए जाते हैं जैसे हुच जमालो लासोडा नामी रक्स के साथ गाए जाते हैं लोग गीत यूं तो हर जगा पर और हर मौके पर गाए जाते हैं मगर खुशी के मौके पर जो शादी बयार रस्मों के दोरान गाए जाते हैं वो इस दोरान इस तक्रीब को चार चांद लगा देते हैं असांजीरे जो लोगीटर लग दो, वरी ञपासल लोगी, जो लोग दो, रस्मों साथण सोनम जो लोगी त लग होंदो, रहीता हैं तनी तरहें अदेको रुससाती तेली तので आइं जो लोगीटरी जो अलंग दो वे वन्य द royaltyja मौन्याज और मताब्द ने आट जए उन्हें। उन्हें ठावन रूं, रवायत जणननने रिंती रीवितनल। उन्य मताब्फ लफज को हों। 2021 उन्हें साटकर अन्हें। आन्हें विदिशन उन्हें पुटींगी वने थी। लोग गीतों में चलो लोग गीत भी अपनी मिसाल आप है इसमें भी तरह तरह के बोल मिलते हैं चलो हाथ का जेवर है जो किसी भी उंगली में पहना जा सकता है मगर लोग गीत के हिसाब से चलो सबसे छोटी उंगली में जचता है देहातों में आज भी इसे प्यार की निशानी समझा जाता है चलडो लोग गीत सुरीला गीत है इसे मर्द भी गाते हैं और औरतें भी को का जाता है जो का जाता है झाता है सकता है भी इसे छोटी उंगले इसे भी इसे रिफ उंगलिकत थी लोग गी टेकराज मांक दिवह नारे वटा, तर आवामी तोह जीटका एनने को जोड़ोंगे नियू करें के एनने को आवामी जीटका एननने को शाहर कुंधी तो, एननने को कॉम पोज़ोंगों तो तो अवाम, मखलब एफदा, मामू, सिंधी सबाजड़ा, अचिन जी जालता केंगे तो उनें जे खुशी आए, तो खुशीय में उने जे जबान के लंग रहती था उनें जिन्दारं शुरू कर उता हुचेंगे गम्म आए तो उनी हवाले साँ, बाहर पेदाशे से शुरू उनेंस शुशीय में अस्छन ओम के इंजा कर उनें जे हवाले था हुचते साम से नीजिये यह शह सबड़े को बतल गती कान है तो अई उन् Streण वे जाइड़े जाय जाय जायंड़े जन्या जन्याओ जन्याओ अकी चीवा मुवारे devo Environmental anos या कोभा लोगे तरन सुनी विन्याई वगैर ऐसवा हो मखे मारीं गुम सुई विन्याई इते नहार माई इते नवाई, इते नहार वर्यॡूर डोड़ोर जन्याई इतने हार माई इतने हार लोग गीतों के खजाने में यूं तो एक एक लोग गीत अनमोल मोती के मिसल है मगर एक लोग गीत जिसे लोटो पकारा जाता है इसका तो कोई जवाब ही नहीं वो क्या दिल लुभाने वाला दिल चस्प लोग गीत है इस लोग गीत में बात करते करते आम इस्तमाल की चीजों का नाम यानि लड़कियां इस गीत में शामिल करके कह कहे बिखेड़ती हैं और हस्ती हैं और गाती हैं लोग की तो इनमें सही गारा तहरे जो लोग की तो ताद्लुक जो कोई धरती सा हैं इन ही जो गायें जो मजगोग आये हैं तो जी हैं मौत हो तिले कुछ को नहीं मकसद बोले चाहिन में जा बहुत हो तिले लेकिन चाहिए जो दुनिया में जित्ते तावजों धुन्वारी प्या तही धरती को कमाला है आज ju意 दाओं है सोब्ड माम लेकित्ते तिले सोब्ड का क्रिच तिले ओर राना राना मोर बले कोटिले गुजरत राना राना मोर बले कोटिले गुजरत राना मोर कोटिले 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 मोटो तो लोक मोगायो काफी पापुला थो बदिल छल लोडी जब चड़ो थी गाया, कमाजो कीतों, एक छड़ो हिकलो ब्यों में जरीना बगायो अनका को मुद गायो नारमाद अती मुझे चड़ो काफी असा लोग कीत गाया है, राची माल्या मोड़ भार, कित्रों पॉपल रख चवा है, दुनिया में जिते बन्याती तो माहू कर दाची वाल वाले में लाहे हो ह्यासा लोग करेको है मोला जड़ो एं दाची वाले मुझे ररामाद आफ, आज़ो ऑनो माह लेख, आफ अनिय जरी मासर्वाले कर दाची वाले में लेख, आज़ो र काफान है प्रजाबी शिराइटी एंगुड़ा कुड़े सज्ड़ा देना नहीं गोल्रा आओ पाजेश के जड़ें परजाबी शिराइटी एंगुड़ूज़ जाओ जो लोगजी की बढ़ाती है उड़े की एक जेखाई नहीं किते हैं किते हैं परधनू करें उड़े लोगजी की ऊपरजाइट को नहीं सबक्राइब देना मुचलहगी परजाबी सराइकी बढ़ाय थी बढ़ाय थी लोग गीत सिंदी सकाफत का सदियों का सरमाया है उनको यूंतो सिंदी माश्रे के सुगर मर्द हजरात ने भी कहा और उनको जिन्दा रखा मगर जदीज सिंदी शायरों ने भी उनकी एहमियत का अंदाजा करते हुए बहुत खुबसूरत और दिलकश गीत कहे है इन शायरों में सरे फहरस नाम शेख आयास का है जिन्होंने हमर्चो, सावन्टीज, करहो जैसे नए शाहकार लोग गीतों से सिंदी जबान की जोली मोतियों से भर दी खास तोर पर करहो लोग गीत शेख आयास ने जिद्दत से ये लफ्स कहें है हुडक हलो तीमा हलो पंद परे केर करे हो वाट अवाटी डील डरे हो पोबा पिरिया जो पंद भला हो छेज लोग गीत छेज लोग गीत एक खिलकिलाता लोग गीत है छेज लोग गीत में कोई अलबेली नार अपने महबूब के हुसन और छबीले पन को कुछ यूंग आकर बयान कर रही है अडे चंड अडे चंड अडे चंड पिरी तोता डिठोना है संदस रूप संदस रंग ये आहे जेया तूं अडे चंड अडे चंड अडे चंड अडे चंड पिरी तोता डिठोना है संदस रूप संदस रंग ये आहे जेया तूं सिंद में लोग गीत का होना खालिज सकाफती अश्या और रोज मर्रा जिन्दगी से ही अबारत है और यूँ लोग गीत गुन गुनाने से पैदा होता है और दीखा जाए तो इसमें किसी राक की तासीर भी समाई होती है हमर्चो रक्स हमर्चो लोग गीत तो अपनी मिसाल आप है ये लोग गीत खेट किसानों से वाबस्ता है जब आस्मान पर बादो बारा के आसार नमदार होते हैं तो खेट किसान अपने हल लेकर अपनी जमीन पर आ जाते हैं और बीच बोने लगते हैं या फिर जब फसल पक जाती है तो उस वक्त भी तमाम किसान मिलकर जो आसपास के खेतों में अपने काम में मसरूफ होते हैं मिलकर हमर्चोग गाने लगते हैं यह लोगी जिके इनसानी फित्री ज़स्बन जो इधार बंदी आया जिनमें आम शायरी वारी था, तू वारी गाली नायन तमाम सादन लगजन में सादन बोलन में राइनिंगा है राइनिंग सिंधी मानुझे असपी जोग का नसर नसर में समायल आए तो शेयन के आम नसर में भी गालीं करने जाने राइनिंग करदा है यह उनने जी जहानकी निशानिया है खोर सारा गीता है मिसाल तोर गीता है कजले ओजे को थरी गीता है जे में जेल जो भी नहीं हो जिकर आए जानी मां जो जेल में आऊ रेल रेथी जां मिसाल तोर नहीं से ताम अड़ो जो गीत फुपसुरत लगन्दवा तो जेल जो की जिकर आए जानी जेल में आए उन्हाजी महभूबा जेका ऐसा रेल में उन्हों सा मिलाड़ी पर आई जो मुल्क मलीर चगन था अजिप जो कौई सबस्ते रखि तो फेल महतनी उन्हाजम मुझित करें लोग जीतार से स्थेखियों परण उन्हाजी संदा पर इस और थाजी जो जो सब्सक्राइब करने लिए लोग अदबते लिख्या हैं जैने सुगर्ण जुपचे नोचीवेयों लोग गीत अचीवेया सब कोज अचीवेयों सिन के हर अपने अपने लोग गीत होते हैं मगर सहरा थर के रंगा रंग लोग गीतों की तो बात ही क्या है सहरा थर ने दुनियाएं लोग गीत में तरह तरह के लोग गीत पेश किये हैं थर जहां जिन्दगी बहुत कठीन है और जलती सुरज की तपश और कहस साली की वज़ा से यहां के लोग हर वक्त मुसीवतों में घिरे रहते हैं मगर बावजूद इसके नाजुक दिलों और मजबूत आसाप के लोग दिन की सक्तियों से बरसरे पैकार रहते हैं और रात को तीलों के आस पास महबत भरे लोग गीत गाते रहते हैं इन्ही तीलों के आस पास थंडी रातों में एक कोयल नुमा आवास अभरी माई भागी माई भागी की आवास जिसने सेरह थर के टीलों को ही नहीं सिंधी लोग गीतों की दुनिया को भी आबाद कर दिया यूँ ये आवास लोग मौसिकी पर यूँ छा गई के माई भागी को थर की कोयल का खिताब अता किया गया जिर्मिर जिर्मिर दोना परते पवनिह लो लागावे, मोर्द पमया मीठा बोले को यली सोर मचावे, उताना पुचा छेल लगो मरिया हेकली, जातो रोवा ताडू माना ओचा दी मनी देख उताना पुचा छेल लगो मरिया हेकली, जातो रोवा ताडू मना ओचा दी मनी देख ले, खड़ी दी मुगे लीजे बात माई भागी, सहरा थर के वीरानों से एक और आवाज उभरी, ये आवाज उमर कोट से उभरी जी हाँ, लोग मौसीकी पर छा जाने वाली आवाज माई धाई की आवाज माई धाई एक आम देहाती औरत है, जिसने घर के कामकाज या सहरा थर के टीलों में जिन्दगी बसर करके नितने लोग गीत गाए और फिजाओं में इन लोग गीतों की गून से अपनी पहचान बनाई चेहरी पर प्राइब लोग में जिन्दगी बड़े घूंगट और ढोल के साथ जब माई धाई मजमाए आम के सामने आई तो तालियों की गूंच में माई धाई को शहरत दवाम का सर्टिफिकेट मिल गया आज माई धाई ना फकत वादी सिन मगर सिन की फिजाओं से बाहर भी बहुत जानी पहचानी जाती हैं और जहां कहीं भी जाती हैं महफिलों पर च्छा जाती हैं सिंदी समाच का कौन ऐसा फर्द होगा जिसने इस ने इस ने ये मशूर लोग गीत ना गुन गुनाया हो मोरो नाहे थोरो ओ मुमल मोरो वेटी ड्याँ ये मोरो लोग गीत कोहिस्तान की फिजाओं से उभरा था यूँ अब ये लोग गीत पूरे सिन में जौको शौक से गुन गुनाया और गाया जाता है मोरो वेटी ड्याइन एवी आसान एवी खुब्सूरत एवी नेचरलाइन जो फ्लो एवी नेचरलाइन जो बॉक्टर एनिमरी सुमल जेका जर्मन खातिम हुई आए वड़ी स्कॉलर हुई शुंग में जी हुई खास्ट एवशा लपीश के ते सिंगतर में जो कि देके शुपी शाय रहें उननें को पंजाः इल्मी ए पहती की मताला लिखंदी हुई इन फिकरे फेरे पहले के खत्व में मोरा लिख्या उनने जो इन दिर राइटिंग में उनने नहरा अंशाले में बहुच्ट ए उनने में इद्ली साधी राइनिंग हुई कि तहां सोच्वे तो इस जर्मन खातून भी मोरो लिखी सगेती अधिफार साथ जई सब्मूँदा तो मोरा करते हैं तरह तो मुखेत असाथ ही तहकीक पड़ी दॉप्र नभीबाश थान बलोट थी मोरो के हवाले साथ यह को दॉप्र नभीबाश थान बलोट इस पेंग जादे के मोरा हैं उन्हें मोरो जी घून ना है वारिया है तो उन्हें ते डॉकर नभीरोष्टान बलोष का रिसर्च भी गई तब असांसे पढ़े नोगी पंजा पेरा देखो आखो इस पेन जर्वनी ताई भी मिलन खाँ ए या असांसे ला यकिनन खुशी दी राल होन खते सावाहि के मोरोथ जल्ण मां फुशी दा गाई तुलल काई गुले जानी जमा तो रही तक दू वह आई भी मुझर रभ ये आए सावाहि के मोरा थ जल्ण मां खुशी दा गाई सिंदी की सकाफत में एक लोग गीतो ऐसा है कि गीतों की पेशानी का ताज बाश्याँ और शेहनशा समझा जाता है और इस गीत का उन्वान है हो जमालो जिसका एक एक मिस्रा सोने में तुलने के लाइक है और यही जमालो सिंद का मशूर और महबूब कीत समझा जाता है जिसके गाते वक्त रक्स भी किया जाता है जिसको जमालो कहते है इसके गाने का अंदास ही एक मुन्फरिद है पहला बोल उठाना और उसके दूसरे साथी बोल का जवाब देते है ओम जो जमालो जतने साथ ओमुचो जमालो जतने साथ ओमुचो जमालो आशन दुसां ओ भुचो जम्मालो आ संदुजा ओ ही या सदुरी सुने लाल जी ओ जहने रोजो लाल लतीफा जो असा के संदुदगा दो नाजवा सदुन चौपट को सोदा बाला हुआ ओुचा, भश्य क्यास झाल लाल जार साभी ओंड़ मज सका जारा संदुन हम जाओल से वजित्वा जास जार प्रावा डुचा सदुन झाल